मुंह छिपाकर सगाई करने वाले paras thakral ने अपनी होने वाली वाइफ के लिए जो डिटेल बताई थी वो डिटेल सरासर गलत निकली है। दरअसल paras thakral ने जब एंगेजमेंट की थी, उनकी एंगेजमेंट के टाइम पर उनके पीछे एक स्क्रीन दिखाई दे रही थी जिसमें उनका और उनकी होने वाली वाइफ का नाम था, यानी पारस और वैशाली का नाम था। लेकिन पारस ने अपनी वीडियो में कहा कि जो उनकी वाइफ का नाम है वो टी नाम से शुरू होता है, पर यह बात सरासर गलत निकली है। दरअसल उनकी वाइफ की कुछ डिटेल निकलकर सामने आ रही है। वो एक इन्फ्लुएंसर है जिसने अब अपना जो इंस्टाग्राम आईडी है उसको हाइड कर दिया है, यानी कि अब वो पब्लिक नहीं है। उनकी कुछ फ़ोटोज़ भी वायरल हो रही है। लोगों ने ये इसी से पहचान लिया। paras thakral जब करवा चौथ का शगुन देने के लिए गए थे तो उनके घर गए थे। उनके घर में जो सोफ़ा था और बैक कवर था वो सेम उसी लड़की के घर का है, ऊपर से नाम भी सेम है। इतना ही नहीं, उस लड़की ने जो रील और फोटो शेयर की थी उनसे भी अगर लोगों ने मैच मिलाया है तो वहाँ पर भी मैच मिल गया है। यानी कि पारस की होने वाली जो वाइफ है उनका नाम वैशाली है, जो कि उत्तर प्रदेश की रहने वाली है, एक इन्फ्लुएंसर है और जिसके बारे में पारस ने काफ़ी कुछ झूठ बोला था। ये चीज़ें अब सोशल मीडिया पर खुलकर सामने आ गई है। पारस ने बोला था वो ना तो इन्फ्लुएंसर है और ना ही वो सोशल मीडिया पर एक्टिव है, पर ये सब चीज़ें उनकी झूठ निकली और गलत निकली।